हेलो स्टूडेंट्स, आज इस वीडियो में हम class nine book NCERT chapter two polynomials exercise 2.4 question three से स्टार्ट करेंगे। बच्चों, ये Exercise 2.4 की सेकंड वीडियो है। अगर आप क्वेश्चन वन और टू की वीडियो देखना चाहते हैं तो ऊपर आई बटन में उस वीडियो को लिंक दे दूंगी, आप वहां से देख सकते हैं और नीचे डिस्क्रिप्शन में भी मैं इसका लिंक दे दूंगी। बच्चों, अगर आप Exercise 2.1, 2.2 और 2.3 की वीडियो देखना चाहते हैं तो इस वीडियो के एंड स्क्रीन में चैप्टर टू की प्लेलिस्ट का लिंक दे दूंगी, आप वहां से देख सकते हैं। बच्चों, क्वेश्चन थ्री है factorise the following using appropriate identities. अब यहाँ पर भी हमने क्या है, आइडेंटिटीज को यूज़ करके हमने इन क्वेश्चंस को सॉल्व करना है। बच्चों, अगर आपने ना इंट्रोडक्शन की वीडियो नहीं देखी है तो उसको ज़रूर देख लें। अगर आपने वो वीडियो देख ली ना तो आपको एक्सरसाइज के क्वेश्चन आप खुद सॉल्व कर सकते हैं, इतना आपको वहाँ से क्लियरेंस हो जाएगी। ठीक है बच्चों, अब हम क्वेश्चन थ्री करते हैं। पार्ट वन है nine x square plus six x y plus y square. ठीक है, तो बच्चों एक हमारे पास आइडेंटिटी है, तो वो क्या है, ए प्लस बी का होल स्क्वायर। ठीक है, तो ए उसका क्या होगा, उसका मतलब कि क्या उसके है, इसको सॉल्व करके कैसे आएगा, A square plus two A B plus B square. ठीक है, अब बच्चों इस क्वेश्चन को देखो यहाँ, यहाँ से ये कि nine a square x square, तो ये हमारा ए स्क्वायर बन गया और ये हमारा क्या बना, बी स्क्वायर बन गया प्लस टू ए बी। अब यहाँ पर टू ए बी, तो इसको पहले हम सॉल्व करते हैं। अब बच्चों जो नाइन है ये किसका होल स्क्वायर है, ये थ्री का होल स्क्वायर है। ठीक है ना, तो थ्री स्क्वायर क्या होता है, नाइन होता है। तो हम क्या करेंगे, थ्री एक्स स्क्वायर लिख देंगे यहाँ पर। ठीक है, क्योंकि थ्री थ्री ज़ा नाइन और एक्स को हमारे पास आ गया तो कितना आ जाएगा, एक्स स्क्वायर आ जाएगा। और यहाँ पर हमारे पास क्या आ जाएगा, ये टू हमने यहाँ ले लिया, उसके बाद थ्री एक्स ले लिया और यहाँ पर क्या वाई ले लिया हमने। ठीक है बच्चों, प्लस अब वाई का स्क्वायर, तो इसको क्या करेंगे हम वाई लिखेंगे, इसका स्क्वायर क्या आ जाएगा, वाई का स्क्वायर आ जाएगा। तो अब इसको आप ध्यान से देख सकते हो, तो ये हमारे पास क्या आ गया, A square plus two A B plus B square आ गया। ठीक है, it means हमारे पास क्या है, ये वाला पार्ट था, हमने ये वाले पार्ट को निकालना है। ठीक है ना, ये हमारे पास आ गया। तो अब हम क्या करेंगे, सीधे यहाँ पर जो ए है वो हमारा क्या आ गया, थ्री एक्स आ गया और बी हमारे पास क्या आ गया, वाई आ गया। ठीक है, तो अब हमने क्या करना है, सीधे यहाँ पर A plus B whole square का यहाँ पर फार्मूला लगा देना है। इसको आगे सॉल्व करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि ये जो है इसको हमने सॉल्व किया तो इसको सॉल्व करके हमारे पास ये आया। तो ये ये आइडेंटिटी है, तो हमारे पास क्या ये वाला पार्ट हमारे पास दिया गया है, हमने इस वाले पार्ट को सॉल्व करना है। तो सीधा हम लगाएंगे ए प्लस बी का होल स्क्वायर, तो ए के हमारे पास थ्री एक्स प्लस बी के वाई, तो ये का होल स्क्वायर, ये हमारा आंसर आ गया क्वेश्चन वन का और ये क्वेश्चन थ्री के पार्ट वन का।
अब हम करते हैं part two solve. Part two है four y square minus four y plus one. अब इसको सॉल्व करते हैं। अब फोर किसका स्क्वायर है, टू का स्क्वायर है, तो कैसे लिख सकते हैं, टू वाई स्क्वायर माइनस ये टू यहाँ पर आ गया, फिर टू वाई और यहाँ पर वन आ जाएगा, प्लस वन का स्क्वायर। तो यहाँ पर भी सेम यही वाली आइडेंटिटी लगेगी। हमारे पास क्या है, ए स्क्वायर वाला दिया गया है, A square plus two A B plus B square equal to A plus B का होल स्क्वायर। तो ये वाला पार्ट है, हमने इस वाले पार्ट को सॉल्व करना है। तो ए हमारे पास क्या होगा, यहाँ पर टू वाई होगा और बी क्या होगा, वन होगा। ठीक है बच्चों, ये मैंने आपको समझाने के लिए लिखा है ताकि आपको ये चीज़ें क्लियर हो जाए। ठीक है ना। तो ए हमारे पास टू वाई है, तो यहाँ पर लिखेंगे टू वाई प्लस, क्योंकि हमने ये वाले पार्ट को सॉल्व करना है, वन का होल स्क्वायर। ठीक है, जब हम इसको लिखेंगे तो ये वाला हमारे पास आंसर आएगा। I hope ये भी आपको क्लियर हो गया होगा। अब हम करते हैं पार्ट थ्री। पार्ट थ्री क्या है, X square minus Y square upon hundred. ठीक है बच्चों, तो अब इस क्वेश्चन में हम क्या करेंगे, पहले हम इसका हंड्रेड का स्क्वायर निकालेंगे। अब हंड्रेड किसका स्क्वायर हुआ, टेन का स्क्वायर हुआ, तो हमारे पास क्या बन गया, X square minus Y square upon ten का स्क्वायर। ठीक है, इसको हम कैसे लिख सकते हैं, X square minus Y upon ten का स्क्वायर बन गया। अब बच्चों एक हमने आइडेंटिटी क्वेश्चन वन में भी हमने उसको किया था, क्वेश्चन टू में भी सॉल्व किया था। ठीक है ना, तो वो आइडेंटिटी क्या थी, A square minus B square. अब ये वाला पार्ट हमारे पास दिया है, A square minus B square दिया गया है। अगर तो कैसे करते हैं, A minus B A plus B. ठीक है, तो हमारे पास ये वाला पार्ट दिया गया है यहाँ पर, हमने क्या करना है, ये वाला फार्मूला लगाना है। ए हमारे पास क्या है, एक्स, एक्स माइनस बी क्या है, वाई अपॉन टेन, और सेकंड क्या है, X plus Y upon ten. ये आ गया हमारे पार्ट थर्ड का आंसर। I hope ये क्वेश्चन थ्री आपको क्लियर हो गया होगा। अब हम करते हैं क्वेश्चन फोर। क्वेश्चन फोर है expand each of the following using suitable identities. तो यहाँ पर भी हमने सुटेबल आइडेंटिटीज लगाकर इनको सॉल्व करना है। तो ये क्वेश्चन को करते हैं। और जो क्वेश्चन वन है, x plus two y plus four z का होल स्क्वायर, तो ये कैसे, कौन सी आइडेंटिटी लगेगी। अब यहाँ पर क्या है, A plus B plus C, इसका हम होल स्क्वायर कर लेते हैं। ठीक है, अब ये वाला पार्ट दिया है, इसको कैसे सॉल्व करेंगे, A square plus B square plus C square, फिर उसके बाद क्या है plus two A B plus two B C plus two C A. ठीक है, अब यहाँ पर ए हमारे पास क्या है एक्स, बी कितना है टू वाई और सी कितना है फोर जेड है। ठीक है, अब ये हमने लगाना है तो ए स्क्वायर में हमारे पास क्या आ जाएगा एक्स का स्क्वायर। ठीक है, ये वाला पार्ट दिया गया, हमने इस वाले पार्ट को सॉल्व करना है। एक्स का स्क्वायर आ गया यहाँ पर, प्लस बी का स्क्वायर, बी के हमारे पास टू वाई का square plus C square, C कितना दिया गया है प्लस फोर जेड का स्क्वायर। ठीक है, ये हमने लिख लिया यहाँ पर। अब प्लस टू, अब into A into B, A हमारे पास क्या है एक्स, बी हमारे पास क्या है two Y, plus two B हमारे पास क्या है टू वाई और सी हमारे पास क्या है four Z, plus two C हमारे पास क्या है फोर जेड और ए हमारे पास क्या है एक्स। अब इसको सॉल्व करते हैं। एक्स का स्क्वायर क्या होगा एक्स स्क्वायर, टू वाई का स्क्वायर क्या होगा टू टू ज़ा फोर, तो फोर वाई का स्क्वायर प्लस अब ये फोर जेड का स्क्वायर क्या होगा फोर फोर ज़ा सिक्सटीन जेड का स्क्वायर प्लस, अब बच्चों यहाँ पर मल्टीप्लाई करेंगे टू न्यूमेरिकल वैल्यू को आप पहले मल्टीप्लाई करते हैं टू टू ज़ा फोर, अब यहाँ पर X Y as it is आ जाएगा प्लस का साइन। अब यहाँ पर क्या पहले न्यूमेरिकल वैल्यू को मल्टीप्लाई करते हैं टू टू ज़ा फोर, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन और हमारे पास क्या है वाई और जेड, ये हमने एज it is लिख दिया प्लस अब यहाँ पर क्या टू फोर ज़ा एट और कितना आ जाएगा जेड एक्स। तो ये हमारे आ गया Part-1 का आंसर। I hope ये आपको क्लियर हो गया होगा। देखो बच्चों, अगर ये यहाँ पर जेड वाई है या वाई जेड है तो सेम ही है। जैसे यहाँ पर एट जेड एक्स लिखा है, अगर आप एट एक्स जेड लिखोगे तब भी ये सेम है। ठीक है बच्चों, अब हम करते हैं Part-2। Part-2 क्या है two x minus Y plus Z का होल स्क्वायर। तो यहाँ पर भी आइडेंटिटी यही लगेगी, ठीक है ना। तो यहाँ पर क्या माइनस है, पर हमने यही आइडेंटिटी को लगाना है। वो क्या है हमारे पास A plus B plus C का whole square, A square plus B square plus two A B plus two B C plus two C A. अब यहाँ पर मैं रफ में लिख लेती हूँ उसको। ए कितना है हमारे पास टू एक्स, बी कितना है हमारे पास माइनस वाई, सी कितना है हमारे पास जेड। ठीक है बच्चों, अब यहाँ पर हमने क्या करना है, साइन के साथ लेने हैं। ठीक है, अब हमने क्या लगाना है, ये वाला फॉर्मूला, ए स्क्वायर क्या है टू एक्स का स्क्वायर, तो यहाँ पर लिखेंगे टू एक्स का स्क्वायर प्लस बी हमारे पास क्या है माइनस वाई है, तो साइन किस में लिखेंगे माइनस वाई का होल स्क्वायर प्लस जेड क्या है हमारे पास, सी क्या है जेड, जेड का स्क्वायर प्लस टू ए के हमारे पास टू एक्स, बी हमारे पास क्या माइनस वाई प्लस टू, उसके बाद बी के हमारे पास माइनस वाई, सी हमारे पास क्या है जेड, ठीक है, प्लस टू सी हमारे पास क्या है जेड और ए हमारे पास क्या है टू एक्स, ठीक है। अब इसको हम सॉल्व कर देते हैं। अब टू एक्स का स्क्वायर कितना होगा, फोर एक्स का स्क्वायर। अब यहाँ पर क्या है माइनस वाई का स्क्वायर, तो माइनस वाई जब हम करेंगे, minus y multiply minus y करेंगे तो माइनस माइनस कट हो जाएगा, माइनस माइनस प्लस हो जाता है मल्टीप्लाई में, तो यहाँ पर प्लस वाई का स्क्वायर आएगा, प्लस जेड का स्क्वायर आएगा यहाँ पर। अब यहाँ पर क्या है प्लस माइनस, तो बच्चों एक प्लस का एक माइनस, तो माइनस का साइन आएगा। अब न्यूमेरिकल वैल्यू को मल्टीप्लाई करते हैं, टू टू ज़ा फोर और एक्स वाई आ गया। अब यहाँ पर भी माइनस का साइन तो माइनस आएगा, आगे कोई वैल्यू नहीं तो यहाँ पर टू आ जाएगा और Y Z as it is आ जाएगा। अब यहाँ पर क्या प्लस का ही साइन आएगा, टू को टू से मल्टीप्लाई किया फोर, यहाँ पर कितना आ जाएगा एक्स जेड आ गया, ठीक है। तुम्हारा आंसर क्या है four x square plus y square plus z square minus four x y minus two y z plus four x z या जेड एक्स, ठीक है। ये हमारा आ गया Part-2 Question 4 का आंसर। आई होप ये आपको क्लियर हो गया होगा। अब हम क्वेश्चन थ्री करेंगे। बच्चों मैंने पार्ट थ्री को उतार लिया और साथ में आइडेंटिटी को भी लिख लिया है। यहाँ पर सेम आइडेंटिटी ही लगेगी। तो ए हमारे पास क्या है माइनस टू एक्स, ठीक है। ये मैं सिर्फ आपको क्लियर करने के लिए लिख रही हूँ ताकि आपको समझा सकूँ अच्छी तरह। प्लस बी क्या है थ्री वाई और सी क्या है टू जेड है, ठीक है। अब ए स्क्वायर, ए कितना है हमारे पास माइनस टू एक्स का स्क्वायर प्लस, अब बी स्क्वायर क्या है थ्री वाई का स्क्वायर प्लस, और सी क्या है हमारे पास टू जेड का स्क्वायर प्लस टू। अब ए बी, ए हमारे पास क्या है माइनस टू एक्स और बी हमारे पास क्या है three y plus two, B हमारे पास क्या है थ्री वाई और नहीं हाँ बी सी, और हमारे पास, अ, सी क्या है टू जेड प्लस टू। अब सी हमारे पास क्या है टू जेड और ए हमारे पास क्या है माइनस टू एक्स है। अब इनको सॉल्व कर देते हैं। अब माइनस टू एक्स का स्क्वायर, अब बच्चों जब minus two x multiply minus two x करेंगे, ठीक है, माइनस से माइनस कर दिया टू टू ज़ा फोर एक्स स्क्वायर आ जाएगा, ठीक है, प्लस यहाँ पर थ्री थ्री ज़ा नाइन वाई स्क्वायर आ गया, ठीक है, प्लस टू टू ज़ा फोर जेड स्क्वायर आ गया, ये जेड है, ठीक है। अब यहाँ पर देखो प्लस माइनस माइनस का साइन आएगा। अब न्यूमेरिकल वैल्यू को मल्टीप्लाई करते हैं, टू टू ज़ा फोर, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व। तो यहाँ पर क्या आएगा? ट्वेल्व और एक्स वाई आ गया यहाँ पर। अब यहाँ पर क्या प्लस का ही साइन आएगा क्योंकि आगे कोई माइनस का साइन नहीं है, तो कितना आ जाएगा? टू थ्री ज़ा सिक्स, सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व, वाई जेड आ गए यहाँ पर, फिर प्लस प्लस अब यहाँ पर माइनस का साइन आएगा, सॉरी माइनस का साइन आ गया तो कितना टू टू ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, एट जेड एक्स आ गया। तो ये हमारा आ गया पार्ट थ्री का answer, four x square plus nine y square plus four z square minus twelve x y plus twelve y z minus eight z x या एक्स जेड कुछ भी लिख सकते हो आप, ठीक है। अब हम करते हैं पार्ट फोर। पार्ट फोर क्या दिया गया है? Three a minus seven b minus c का स्क्वायर। तो यहाँ पर सेम आइडेंटिटी लिख देगी लगेगी यहाँ पर, ये मैं लिख देती हूँ यहाँ पर, आपने आइडेंटिटी को जरूर मेंशन करना है। A square plus b square plus c square plus two a b plus two b c plus two c a, ये आपने जरूर लिखना है। अब ए क्या होगा हमारे पास? थ्री ए का स्क्वायर प्लस बी क्या होगा हमारे पास? माइनस सेवन बी का स्क्वायर प्लस अब सी सी क्या हमारे पास? माइनस सी का स्क्वायर, आगे प्लस टू, अब ए हमारे पास कितना है? थ्री ए और बी हमारे पास कितना है? Minus seven b plus two a, अब यहाँ पर क्या है? बी सी, बी हमारे पास क्या है? माइनस सेवन बी और सी हमारे पास क्या है? माइनस सी प्लस टू, अब सी हमारे पास माइनस सी और ए हमारे पास क्या है? थ्री ए। अब इनको हम सॉल्व करते हैं। अब थ्री ए का स्क्वायर कितना होगा? नाइन ए का स्क्वायर। अब यहाँ पर माइनस सेवन को माइनस सेवन से मल्टीप्लाई करेंगे प्लस फोर्टी नाइन बी का स्क्वायर आ जाएगा, है ना। अब माइनस सी का स्क्वायर यहाँ पर क्या आ जाएगा? प्लस सी का स्क्वायर, क्योंकि minus c multiply minus c करेंगे तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा मल्टीप्लाई में। अब यहाँ पर क्या है? एक साइन प्लस का माइनस का, तो माइनस का साइन आएगा। अब मल्टीप्लाई करते हैं, टू थ्री ज़ा सिक्स, सिक्स सेवन ज़ा फोर्टी टू, और यहाँ पर क्या है? ए और बी, तो ए बी लिख देंगे। अब यहाँ पर क्या है? देखो बच्चों, यहाँ पर प्लस टू है और यहाँ पर माइनस सेवन बी और माइनस सी, ये माइनस माइनस तो आपस में कट गया, तो यहाँ पर कितना आ जाएगा? प्लस आ जाएगा, टू सेवन ज़ा फोर्टीन बी सी आ गया यहाँ पर, ठीक है। आगे देखो यहाँ पर क्या एक प्लस का एक माइनस का तो माइनस का, और टू थ्री ज़ा सिक्स और यहाँ पर क्या आ जाएगा? ए सी। तो ये आ गया हमारे पार्ट फोर का आंसर। I hope ये पार्ट फोर भी आपको क्लियर हो गया होगा। अब हम करते हैं पार्ट फिफ्थ। पार्ट फिफ्थ दिया गया है minus two x plus five y minus three z का स्क्वायर। तो यही आइडेंटिटी लगेगी, a plus b plus c का whole square, a square plus b square plus c square plus two a b plus two b c plus two c a. अब यहाँ पर a square minus two x square आ जाएगा बी का कितना प्लस फाइव वाई स्क्वायर आ जाएगा। अब सी स्क्वायर कितना आ जाएगा, माइनस थ्री जेड का स्क्वायर, आपने साइन का ध्यान रखना है। प्लस टू ए कितना है हमारे पास, माइनस टू एक्स, और बी कितना है हमारे पास, plus five y, plus two B five y है और सी कितना है हमारे पास, माइनस थ्री जेड है, ठीक है। प्लस टू सी कितना है हमारे पास, माइनस थ्री जेड, और ए कितना है हमारे पास, माइनस टू एक्स। अब इनको सॉल्व करते हैं। माइनस टू एक्स को माइनस टू एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास कितना आ जाएगा, फोर एक्स स्क्वायर आ जाएगा, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, प्लस फाइव फाइव ज़ा कितना आएगा, ट्वेंटी फाइव वाई स्क्वायर आ जाएगा। अब यहाँ पर क्या है, प्लस ये माइनस थ्री जेड का स्क्वायर है, तो ये क्या हो जाएगा, माइनस माइनस प्लस आ जाएगा और थ्री थ्री ज़ा नाइन जेड का स्क्वायर आ जाएगा। अब यहाँ पर देखो प्लस माइनस प्लस, तो क्या आ जाएगा, माइनस आ जाएगा। न्यूमेरिकल वैल्यू को मल्टीप्लाई करें, टू टू ज़ा फोर, फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी, ट्वेंटी आ गया और एक्स वाई आ गया। अब यहाँ पर प्लस प्लस माइनस, तो माइनस हो जाएगा, टू फाइव ज़ा टेन, टेन थ्री ज़ा कितना होता है थर्टी, और यहाँ पर क्या आ जाएगा, वाई जेड आ जाएगा। अब यहाँ पर क्या है प्लस, और ये माइनस माइनस आपस में कट गया तो प्लस में ही आएगा यहाँ पर, टू थ्री ज़ा सिक्स, सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व, तो यहाँ पर क्या आ गया ट्वेल्व एक्स जेड आ गया। ठीक है बच्चों, ये हमारा आ गया पार्ट फिफ्थ का आंसर। अब हम करते हैं पार्ट सिक्स। बच्चों जो पार्ट फोर पार्ट सिक्स है, one upon four A minus one upon two B plus one का होल स्क्वायर, तो आइडेंटिटी हम यही लगाएंगे, ठीक है। तो ए का स्क्वायर, तो यहाँ पर हम लेंगे वन अपॉन फोर ए का स्क्वायर प्लस, अब यहाँ पर बी का स्क्वायर में क्या लेंगे, minus one upon two B का होल स्क्वायर प्लस सी का स्क्वायर में होगा वन का स्क्वायर। अब प्लस टू, अब ए हमारे पास क्या है वन अपॉन फोर, ठीक है, वन अपॉन फोर ए आ गया, और बी हमारे पास क्या है minus one upon two B है, ठीक है। फिर प्लस टू बी क्या करना है, बी हमारे पास क्या है minus one upon two B हो गया, और यहाँ पर सी हमारे पास क्या है वन हो गया। अब फिर कहें प्लस टू सी हमारे पास वन है और ए कितना आ गया वन अपॉन फोर ए आ गया, ठीक है। अब इसको सॉल्व करते हैं, कुछ नहीं है, बस आपने थोड़ा सा ध्यान से करना है, ठीक है। अब बच्चों यहाँ पर क्या है, वन को वन से मल्टीप्लाई किया वन आया, four upon sixteen A square आ गया, प्लस यहाँ पर कितना है वन अपॉन फोर बी का स्क्वायर आ गया, प्लस वन, ठीक है। अब हम इनको सॉल्व करते हैं बच्चों। अब ये हमारे पास क्या है, इसको ना मैं थोड़ा सा आपको डिटेल में समझाती हूँ। हमारे पास क्या है, ये रफ मैं कर रही हूँ, two multiply one upon four A Multiply minus one upon two b. ठीक है बच्चों, तो ये टू टू ज़ा फोर, ये हमारा कट गया। अब हमारे पास रहेगा वन को वन से मल्टीप्लाई किया वन आया, और टू को टू से मल्टीप्लाई किया तो हमारे पास क्या आ गया, फोर आ गया। और यहाँ पर कितना है ए बी और साइन कौन सा आएगा, माइनस का आएगा। ठीक है, तो हमारे पास कितना आ गया, तो यहाँ पर हम लिखेंगे, यहाँ पर हमारे पास प्लस नहीं आएगा माइनस आएगा, प्लस माइनस माइनस लिखेंगे। यहाँ पर कितना आया, one upon four A B आ गया। ठीक है, आगे हमारे पास यहाँ पर प्लस माइनस माइनस आएगा यहाँ पर। अब ये देखो क्या दिया गया है, two into one upon two b multiply one. अब बच्चों टू से टू कट गया तो हमारे पास क्या आ गया, माइनस वन बी आ गया। ठीक है, अब हम इस पार्ट को सॉल्व करेंगे। अब ये क्या है, two into one into one upon four a, two two ज़ा फोर, तुम्हारे पास कितना वन अपॉन टू ए आ गया। ये हमारा आंसर आ गया। अब बच्चों यहाँ पर क्या है, अब इसको कैसे लिख सकते हैं, आप देखोगे आपके आंसर में कैसे लिखा हुआ है। अब यहाँ पर क्या है, वन अपॉन सिक्सटीन है। अगर यहाँ पर हम वन को ए से मल्टीप्लाई करेंगे तो ए स्क्वायर अपॉन सिक्सटीन भी लिख सकते हैं। ठीक है, अब यहाँ पर वन है तो यहाँ पर बी स्क्वायर अपॉन फोर लिख सकते हैं, plus one as it is आ जाएगा। अब यहाँ पर वन है तो यहाँ पर minus a b upon four लिख सकते हैं। ठीक है, अब यहाँ पर हमारे पास कितना आ जाएगा, माइनस, यहाँ पर क्या है वन लिखने की जरूरत है, आप माइनस बी भी लिख सकते हैं और यहाँ पर प्लस ए अपॉन टू लिख सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर वन है इसकी जगह हम ए लिख सकते हैं। ठीक है बच्चों, I hope ये क्वेश्चन सिक्स आपको क्लियर हो गया होगा। अगर आपने इतना लिख दिया ये आंसर भी आपका ठीक है, अगर आपने इस तरह से कर दिया तभी ये आंसर आपका ठीक है। I hope बच्चों क्वेश्चन फोर आपको क्लियर हो गया होगा। इन केस आपको कोई क्वेरी है तो एक बार वीडियो को दोबारा से देखें। अगर फिर भी आपको कोई क्वेरी लगती है तो प्लीज़ आप मुझे मैसेज कर सकते हैं। वीडियो यूज़फुल लगी तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने फ्रेंड्स के साथ। चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching. Next video में हम क्वेश्चन फाइव से स्टार्ट करेंगे।